हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ shweta. Shweta's kitchen में आप सभी का स्वागत है। मैं अपने नेटिव प्लेस आई हूँ तो सोची क्यों ना यहाँ का लोकल डिश ट्राई किया जाए। तो आज मैं बना रही हूँ बेर की डिश। इसे बेर की अचार भी बोल सकते हैं या फिर बेर की खट्टी मीठी चटनी भी बोल सकते हैं। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है ये डिश। तो इसे आप स्टोर करके महीनों तक रख सकते हैं, यदि बची भी रह जाए तो। तो चलिए बनाने से स्टार्ट करते हैं।
तो मैं इस देसी बेर से चटनी बनाने वाली हूँ। तो पहले इसे अच्छे से वॉश कर ली हूँ, फिर उसके बाद बेर में जो ये छोटी सी डंठल है उसे निकाल दूँगी। निकालने के बाद इसे काट कर चेक कर लूँगी, कहीं कीड़ा तो नहीं है, उसे हटा दूँगी। सारे बेर से चेक करना होता है, कई बार कई बेर में कीड़े होते हैं तो उसे हटा देना है, इसलिए सारे बेर से चेक करना होगा। तो उसमें टाइम तो लगता ही है एक एक बेर से चेक करने में। तो चलिए सारे बेर से डंठल और चेक कर लेते हैं काट कर। Ber Ki Chutney बनने के लिए ये बेर बिल्कुल रेडी है, इसे अच्छे से चेक करके रख ली हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। फिर कढ़ाई में एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल डालूंगी। ऑयल के गर्म होते ही इसमें पचफोरन डालूंगी। यह पांच तरह के सीड होता है जिसमें राई, सौंफ, काला जीरा, अजवाइन, मेथी दाना का मिक्सचर रहता है, उसे डालूंगी। तेल के गर्म होने के बाद ही उसे डालना है। देखिए मैं पचफोरन डाल दी हूँ। अब इसमें डाल रही हूँ दो लाल मिर्च, सूखी हुई लाल मिर्च, दो तेज पत्ता जाएगा। फिर जब सारे सीड अच्छे से तड़क जाएंगे उसके बाद इसमें बेर डाल देना है। मैं यहाँ ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, बस एक चम्मच ही डाली हूँ। बेर को डालने के बाद अब इसे चलाना है। गैस का फ्लेम मीडियम में रखी हूँ। बस एक मिनट तक मिक्स करने के बाद अब इसमें डालूंगी हल्दी। हल्दी से बहुत ही अच्छा कलर आता है, तो यहाँ मैं एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। इसके बाद बस एक मिनट के लिए और भून लेना है। ये जो चटनी है ना, ये कम से कम इंग्रेडिएंट में बनती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। इसमें ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती है या ज़्यादा भुनना नहीं होता है। कम से कम सामान में ये बहुत ही टेस्टी बनता है। अब इसमें जाएगा गुड़। तो यहाँ मैं गुड़ से बना रही हूँ, आप चाहे तो चीनी से भी बना सकते हैं। तो गुड़ को मैं तोड़ कर डाली हूँ। तो ये गुड़ है 500 ग्राम और बेर एक केजी है, यानी बेर जितना रहे उसका हाफ गुड़ डालना रहेगा या चीनी। गुड़ तोड़कर इसलिए डाली हूँ ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए, बस और कोई रीज़न नहीं है। तोड़कर डाले या फिर काट कर डाले। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ, यानी हाफ कप के करीब मैं पानी ऐड कर रही हूँ।
पानी डालने पे गुड़ जल्दी से मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। गुड़ को अच्छी तरह से बेर में मिक्स कर दूंगी और गैस का फ्लेम अभी लो पे रखी हूँ ताकि बेर जले नहीं। मिक्स होते ही अब इसे कवर करके थोड़ी देर पका लूँगी ताकि गुड़ जल्दी से मेल्ट हो जाए। दस मिनट के बाद ढक्कन हटाकर चेक कर लेती हूँ गुड़ कितना मेल्ट हुआ है। तो चेक कर रही हूँ तो गुड़ यहाँ अभी पूरी तरह से मेल्ट नहीं हुआ है, तो फिर से मिक्स करूँगी। आप चाहे तो फिर से कवर करके पका सकते हैं या फिर खुले में। दस मिनट हो गया है, फिर से दिखा रही हूँ गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। ये जो चटनी है ना बहुत ही स्पेशल है क्योंकि इसमें मीठा, खट्टा, नमक, तीखा सभी का स्वाद आएगा। तो नमकीन करने के लिए यहाँ मैं ब्लैक सॉल्ट डाली हूँ हाफ चम्मच और तीखा करने के लिए यहाँ मैं हाफ चम्मच रेड चिल्ली का पाउडर डाली हूँ। बस दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। अब गैस का फ्लेम मीडियम में करके इसे पकाना है। गुड़ के मेल्ट होने पे चटनी पतली हो गई है तो इसे पकाते हुए गाढ़ा कर लेना है, तभी ये ज़्यादा टेस्टी लगेगी और साथ ही इसे ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। जैसे जैसे ये चटनी पकते जाएगी ये गुड़ गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये गुड़ बर्तन में चिपक ना जाए तो उसके लिए बीच बीच में ज़रूर इसे चलाते रहें। ये चटनी गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है, लेकिन इसे थोड़ा और गाढ़ा कर लूँगी। तो उससे पहले यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर। इससे स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। ये मेरी लास्ट इंग्रेडिएंट है इस चटनी का। ये चटनी हमारी रेडी है। ये गाढ़ा भी हो गया है। इसे पूरा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो जाएगा। लीजिए ये ठंडा हो गया है, आप देख सकते हैं ये कितना गाढ़ा है। इसे सर्व कर लेते हैं सर्विंग बाउल में। ये चटनी जब पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो इसे एयर टाइट कंटेनर में पैक करके आप महीनों तक इसे इंजॉय कर सकते हैं। इस चटनी को स्टफ पराठा के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। मेरे घर में तो सभी को बहुत ही पसंद है। देसी Ber Ki Chutney की recipe आप सभी को कैसी लगी comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।